नमस्कार, गुड मॉर्निंग news में आपका स्वागत है। दिन भर की ताजा तरीन खबरों के साथ मैं Pragya प्रिया। खबरों की शुरुआत करते हैं हेडलाइन के साथ। नाले में गिरा मासूम, रात भर होती रही खोज। फरार पूर्व मंत्री मंजू वर्मा के घर छह घंटे तक चली कुर्की जब्ती। जमुई में बम विस्फोट में पांच लोग गंभीर रूप से घायल। बेगुसराय में आज आर्म्स एक्ट के मामले में फरार मंजू वर्मा के घर इस्तेहार की कार्रवाई के बाद कुर्की जब्ती की प्रक्रिया पूरी की जा रही। इस मौके पर भारी संख्या में महिला और पुलिस बल आज चेरियाबरियारपुर स्थित श्रीपुर गांव पहुंचे कर कार्रवाई कर रही है।
चंद्रशेखर वर्मा और मंजू वर्मा नामजद अभियुक्त थे। चंद्रशेखर वर्मा के सरेंडर होने के बाद मंजू वर्मा की गिरफ्तारी के लिए हम लोगों ने कई जगह पे छापेमारी की। उनके विरुद्ध कोर्ट से वारंट भी प्रे किया गया था, वारंट लिया गया था। उसके पश्चात कल माननीय न्यायालय के द्वारा कुर्की इश्तेहार और कुर्की के लिए आदेश दिया गया। उसी का आज हम लोग तामिला यहाँ पे करवा रहे हैं। उनके चल संपत्ति जितनी भी है उसको कुर्क किया जा रहा है। नहीं, इसमें देखिए, पहले जो कांड दर्ज हुआ था उसमें छापेमारी चल रही थी, छापेमारी में गिरफ्तारी नहीं हुई तो उसके बाद वारंट लिया गया। उसके पश्चात ये इश्तेहार और कुर्की जो न्यायिक प्रक्रिया है उसका पालन किया।
हादेव मोड़ के पास पंद्रह दिनों से रह रहे बंजारों के पास से एक केन बम विस्फोट हुआ, जिससे बंजारों का पांच लोग हुआ घायल। सभी रजौली अनुमंडलीय अस्पताल में भर्ती, स्थिति ठीक नहीं, घायल हो सकता है नवादा रेफर। घटना स्थल पर पहुंची पुलिस मामले की कर रही जांच। मोतिहारी के Sahebganj road Shankar talkies cinema hall के समीप स्थित अब्बास मेडिकल स्टोर में एक नवजात शिशु को इंजेक्शन देने के बाद मौत हो गई। लोगों ने जमकर बवाल किया। इस मामले में मेडिकल स्टोर संचालक अब्बास आलम का भाई शमशेर आलम को नवजात बच्चे को इंजेक्शन लगाया था, उसे पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। मृतक थाना क्षेत्र के घसी पकार गांव का नरेश शाह का ही लगभग चार माह का पुत्र विशाल कुमार बताया जाता है। मोतिहारी से झोला छाप डॉक्टर के चक्कर में एक नवजात की मौत की खबर आ रही है। मोतिहारी के Sahebganj road Shankar talkies cinema hall के समीप स्थित अब्बास मेडिकल स्टोर में एक नवजात शिशु को गलत इंजेक्शन देने से उसकी मौत हो गई। इससे आक्रोशित लोगों ने बवाल करना शुरू कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में मेडिकल स्टोर के संचालक अब्बास आलम के भाई शमशेर आलम को गिरफ्तार कर लिया है। शमशेर आलम ने बच्चे को इंजेक्शन लगाया था। बच्चे के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। आसपास के लोगों का कहना है कि बच्चे को सर्दी खांसी था। बच्चे की दादी इसके इलाज के लिए मोतिहारी के चकिया लेकर आई थी। दलालों ने उसे बहला फुसलाकर अब्बास मेडिकल स्टोर में लेकर चले गए थे, जहां गलत इलाज के कारण उसकी मौत हो गई।
गया महाबोधि मंदिर में विदेश पर्यटकों का बैग चोरी करने वाला शातिर तिब्बती चोर बाप बेटा को बोधगया थाना के पुलिस ने रंगों रंगे हाथ किया गिरफ्तार। गिरफ्तार चोर प्रतिदिन मंदिर के अहले सुबह जाकर चोरी को के घटना को देता था अंजाम। वहीं शातिर चोर की करतूत सी सी टी वी फुटेज में हुआ कैद। वहीं गिरफ्तार चोर ने पुलिस को बताया कि वो नेपाल का रहने वाला है और आए दिन महाबोधि मंदिर के परिसर आए विदेशी पर्यटकों के साथ चोरी की घटना को अंजाम दिया करता था। महादलित के झोपड़ी नुमा घर में हुआ अज्ञात लोग ने लगाया, जिसमें घर में रखे राख सभी सामान जलकर हुआ राख। अब आग का लहर उठा तब दौड़ पड़े सभी मोहल्ले वासी, तब तक जलकर राख हो गया। घर में एक बूढ़ी औरत रहती थी, संयोग से कल अपने भाई के घर गई हुई थी। घर को सूना देखकर लगाया आग। रजौली थाना के दीवार से सटे हुए था घर, उसके बाद भी कोई प्रशासन देखने तक नहीं गए। मुजफ्फरपुर में एक पति ने अपनी पत्नी के प्राइवेट पार्ट में ग्लास डालकर की डाल दिया। मामले की सूचना मिलने पर पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया, जबकि घायल पीड़िता का इलाज एस के एम सी एच में चल रहा है। पहले तो आरोपित पति ने दिन भर पुलिस को बताया कि धान के खलिहान में रखवाली के दौरान मुंह बांधकर आए तीन आरोपियों ने उसके साथ हैवानियत की है, लेकिन जब पुलिस ने उसके सख्ती बरती तो उसने सच उगल दिया।
वेरीफाई किया गया है और वेरिफिकेशन के बाद थानाध्यक्ष स्वयं घटनास्थल पर गए थे और डी एस पी को भेजा गया है। घटनास्थल का घटना के घटनास्थल के मुआयने के बाद ये बात क्लियर आई है कि रामपुकार सैनी नामक व्यक्ति है जिसने ये खुद ये घटना, ये चौदह तारीख की रात की घटना है, आपसी विवाद में परिवार में कुछ मतभेद में उसने अपनी पत्नी के साथ दुर्व्यवहार किया, बल प्रयोग किया एवं यह उनके साथ वायलेंस किया था और इसको दूसरा रूप देने के लिए यह बात प्रचारित कर दी है गैंगरेप है, परंतु महिला का बयान किया गया, पीड़िता का बयान दिया लिया गया है घटना के बाद से और अभी वो इलाजग्रस्त है। मेडिकल में इसमें जांच आई है कि उसके साथ वायलेंस हुआ है, लेकिन उन्होंने बयान में अपने पति को नामित किया है, किसी प्रकार के बाहरी व्यक्ति का हाथ नहीं है।
शुक्रवार की रात हथौड़ी थाना क्षेत्र के बेरई गांव में आपसी विवाद में पीट पीट कर की कर दी एक की हत्या। इस दौरान दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई, जिसमें दोनों पक्षों में आधा दर्जन लोग घायल हो गए। घटना के बाद गांव में तनाव की स्थिति बन गई है। सूचना मिलने के बाद हथौड़ी थाना की पुलिस मौके पर पहुंचकर घायलों को एस के एम सी एच भेजी। पुलिस मामले की जांच में जुटी है।
जनना ट्रैक्टर से स्पीड में आ रहा था और पास में सटा करके वो ब्रेक मारा। हमारे पिताजी साइड में फेंका गए। फेंकाने के बाद वो बोले कि साला तुम दारू पी करके गाड़ी चलाता है। दारू पिया हुआ था वो, और दारू पीने के बाद समाज लोग उनको थोड़ थम किए बात को, उसको बोलने के बाद वो बात ख़त्म हो गया वहाँ पर। बस उसके बाद कल शाम को सारा उसका एक सौ घर दियाद है, वो सब मिल करके हमारे दरवाज़ा पर चढ़ करके हमारे चाचा जी को मर्डर कर दिए और हमारे पिताजी को और चाचा जी को और भाई को सबको घायल किए हुए हैं।
पूरा मामला ये है कि पंद्रह तारीख को असरफी राय के का एक यदुनंदन राय है, उनकी गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था ट्रैक्टर से। उसी को लेकर के आपस में पंचायती भी हुआ और फिर शाम को विवाद के तहत आपस में विवाद हुआ, मारपीट हुआ। उसी में असरफी के भाई उत्तम की डेथ हो गई। और पुलिस मामले में त्वरित कार्रवाई करते हुए तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अभी फर्द बयान लिया जा रहा है। कल मृतक के परिजन फर्द बयान देने की स्थिति में नहीं थे, तो फर्द बयान प्राप्त करके आगे जो भी उसमें आरोपी बनते हैं, संदिग्ध हैं, उनके ऊपर कार्रवाई करते हुए गिरफ्तारी किया जाएगा।
आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलते हैं कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।